कोई भी उपाय या टोटका आपके जीवन की परेशानी को कम कर सकता है। हालाँकि इनका कोई भी वैज्ञानिक आधार नहीं होता है, फिर भी लोगों के बीच इनकी मान्यता सौ साल से चली आ रही है। हमें ऐसे टोटके प्रयोग में लाने चाहिए जिनसे किसी का भी नुकसान ना हो। इस बार हम आपको बताने जा रहे हैं कि उड़द की दाल के सरल उपाय, इन उपाय को करके आप अपने जीवन के संकटों से मुक्ति पा सकते हैं। शनि दोष को दूर करने के लिए दोस्तों क्या करना है, उड़द की दाल के चार दाने शनिवार को प्रातःकाल सिर से तीन बार उल्टा घुमाकर कौवों को खिला दें। ऐसा लगातार सात शनिवार करना है और सात शनिवार करने पर शनि दोष दूर हो जाता है। उड़द का दान करने से भी शनि दोष कम होता है। बहुत लोग इस बात को जानते हैं, जो नहीं जानते वो इस सरल उपाय को कर सकते हैं। दुर्भाग्य दूर करने के लिए शनिवार को सायंकाल उड़द की दो साबुत दाने लेकर उन पर थोड़ा सा दही सिंदूर डालकर पीपल वृक्ष के नीचे 21 दिन तक रखें और ध्यान रहे कि वापस आते समय मुड़कर ना देखें। धन समृद्धि के लिए उपाय, शनि अमावस्या या शनि जयंती पर उड़द की दाल को पिसवाकर उसके दो बड़े बनाएं। शाम को सूर्यास्त के समय इन पर दही और सिंदूर लगाएं। अब इन्हें किसी पीपल पेड़ के नीचे रखकर पीपल को प्रणाम करें और पीछे मुड़कर बिल्कुल भी ना देखें। सीधे अपने घर आ जाएं, रास्ते में किसी से बात भी ना करें। दोस्तों सभी मेहनत करते हैं, लेकिन मेहनत करने से सभी को उसका फल नहीं मिलता है और उनकी गरीबी दूर भी नहीं होती है। गरीबी को दूर करने के लिए शनिवार को अपने पलंग के नीचे एक बर्तन में सरसों का तेल रखें। अगले दिन उस तेल से उड़द के दाल के गुलगुले बनाकर कुत्तों और गरीबों को खिलाने से गरीबी दूर होती है और लक्ष्मी माँ का आगमन होता है। कोई काम अगर नहीं बन रहा हो दोस्तों तो उसके लिए क्या करना है, किसी भी शनिवार की शाम को उड़द के दो साबुत दाने लेकर उन पर थोड़ा सा दही सिंदूर डालकर पीपल पेड़ के नीचे 21 दिन तक प्रतिदिन रखें। ध्यान रहे कि आते समय आपको पीछे मुड़कर बिल्कुल भी नहीं देखा देखना है, ना ही किसी से बात करनी है, आपका रुका हुआ काम बन जाएगा। दोस्तों अच्छे स्वास्थ्य के लिए, पारिवारिक कलह को दूर करने के लिए, नजर नज़र दोष के लिए लगभग 100 ग्राम गेहूं को शनिवार की रात को पानी में भिगो दो। रविवार की सुबह लगभग 50 ग्राम गुड़ में मिलाकर गाय को खिला देना चाहिए। ये आपको हर रविवार करना है। कुछ माह कर करके देखिए, कोई रविवार छूट जाए तो कोई परेशानी की बात नहीं है। नौकरी, व्यापार, शनि और राहु के लिए क्या करना है, अमावस्या के दिन आप अपनी क्षमता के अनुसार 100 ग्राम या उससे अधिक बैंगन लेकर किसी ज़रूरतमंद को दान कर दें। नौकरी, व्यापार, शनि और राहु के लिए अमावस्या के दिन 100 ग्राम चाय की पत्ती किसी को दान कर दें। नौकरी, व्यापार, शनि, राहु के लिए क्या करना है, हर शनिवार को बेसन में बिना नमक और मिर्च डाले सात पकौड़े तेल में बनाकर कौवों को खिलाएं। ये कार्य हर शनिवार को करना है। इसको करने से सभी समस्या, आर्थिक, नौकरी और पारिवारिक कलह कलेश सब दूर हो जाएंगे।
लक्ष्मी प्राप्ति के लिए अंधेरा होने के बाद 12 बजे से पहले अपनी आयु के बराबर मिट्टी के दीपक लेकर उनको अपनी छत के, घर की छत पर जला दें और पश्चिमी की तरफ़ मुंह करके माँ लक्ष्मी से अपनी झोली फैलाकर धन मांगे। अगले दिन सुबह सुबह उठकर वह दीपक वहाँ से उठाकर काले कपड़े में बांधकर किसी गड्ढे में दबा दें। हर महीने एक बार शुक्रवार को ज़रूर करेंगे और साथ में दान करें। अगर किसी को लगता है उसके पर प्रेत बाधा है तो शनिवार को पीपल के पांच अखंडित स्वच्छ पत्ते लेकर उन पर पांच सुपारी, दो लौंग रख दें तथा गंगा जल में चंदन घिसकर पत्तों पर रामदूताय हनुमान दो बार लिख दें। अब उनके सामने धूप दीप और अगरबत्ती जला दें। इसके बाद बाधाग्रस्त व्यक्ति बाधाग्रस्त व्यक्ति का पूरा नाम और व्यक्ति की माता का नाम बोले। छोड़ देने के लिए प्रार्थना करें। फिर सभी पत्तों को समेट करके पीपल के पेड़ के नीचे रखकर आ जाएं। ऐसा हर शनिवार को करें। कुछ माह में भूत प्रेत की जो बाधा है वो दूर हो जाएगी। दोस्तों, कोई दुश्मन आपको परेशान कर रहा है तो उसके लिए ये उपाय बहुत ही कारगर है। एक उपाय, एक काजल की डिब्बी लेनी है अमावस्या के दिन और अपने दुश्मन का नाम बोलना है इक्कीस बार और फिर फूंक मारनी है और फिर किसी सुनसान जगह पर जाकर ज़मीन में उसको गाड़ दें। गाड़ते समय कोई देख ना रहा हो और वहाँ से चुपचाप आ जाएं, पीछे मुड़ के ना देखें, ना किसी से बात करें। नौकरी व्यापार शनि और राहु के लिए अमावस्या के दिन गौशाला में पानी का दान करना बहुत ही शुभ होता है। अगर किसी की नौकरी नहीं लग रही है उसके लिए हर शनिवार के दिन नहाकर सरसों के तेल में सात बेसन के पकौड़े बनाएं और कौवों को खिलाएं। ऐसा सात शनिवार करना है, आपकी नौकरी जल्दी ही लग जाएगी। बीमार रहने पर क्या करें? बीमार रहने पर आपको ये उपाय करें, रोजाना गाय को गुड़ खिलाएं। शत्रु शमन के लिए एक बहुत ही कारगर उपाय है। साबुत उड़द की काली दाल के अड़तीस और चावल के चालीस दाने मिलाकर किसी गड्ढे में दबा दें और ऊपर से नींबू छिड़क दें। नींबू निचोड़ते समय शत्रु के नाम लेते हैं, लेते रहें, उसका शमन होगा और वह आपके विरुद्ध कोई कदम नहीं उठाएगा। अकारण परेशान करने वाले व्यक्ति से शीघ्र छुटकारा पाने के लिए यदि कोई व्यक्ति बगैर किसी कारण के परेशान कर रहा है आपको, तो सोच क्रिया काल में शौचालय में बैठे बैठे वहीं के पानी से उस व्यक्ति के नाम लिखें और बाहर निकलने से पूर्व वहाँ जहाँ पानी से नाम लिखा था उस पर आप बाएं पैर से तीन बार ठोकर मारें। ध्यान रहे, यह प्रयोग स्वार्थवश न करें, अन्यथा हानि हो सकती है। नजर उतारने के प्राचीन उपाय: नमक, राई, राल, लहसुन, प्याज के सूखे छिलके व सूखी मिर्च अंगारे पर डालकर उस आग को रोगी के ऊपर सात बार घुमाने से बुरी नज़र का दोष मिटता है। मानसिक परेशानी को दूर करने के लिए रोज हनुमान जी का पूजन करें, वह हनुमान चालीसा का पाठ करें। प्रत्येक शनिवार को शनि को तेल चढ़ाएं। अपनी पहनी हुई एक जोड़ी चप्पल किसी को गरीब को दान कर दें। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती।